हेलो वाल एन्द वेलकम टू रिकॉग्निशन आई एस लात क्लासे गमें हम लोग क्लामित के बारे में देख रहे थे और प्लामित में हम लोग ने लास्ट ग Mobileall करते हैं और हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे इंडियन मॉन्सून की और साथ ही साथ हम लोग इसमें एक और important और complex topic jet stream के बारे में बात करेंगे jet stream के बारे में हाला कि हम लोगों ने थोड़ी मोड़ी चीज़े देखी थी but again इस वीडियो में हम लोग काफी detail में देखेंगे तो इस वीडियो को जरा ध्यान से समझेगा क्योंकि Indian Monsoon के हम लोग बहुत सारे important concept के बारे में discuss करेंगे साथ ही साथ jet stream की भी एसे लेकर के jet तक सब कुछ discuss करेंगे ये देखी वीडियो थोड़ी से मुश्किल होती है virtual तरीके से इस तरीके से discuss कर पाना लेकिन मैं कोशिश किया हूँ और अगर आपको कोई doubt होती है तो again वही टेलिग्राम चैनल में आप जा करके उसको अपने doubts को पूछ लीजेगा अगले वीडियो में आपको मैं clear करते हुए एक वीडियो निकाल दूँगा ठीक है चले फिर श्टार्ट करते हैं let us start let us complete and let us correct but before that these are our contact details and these are some of the available courses on youtube these are plums special, mains special and test series based on subscription तो चले फिर फिर फटाफट monsoon के बारे में discuss कर लेते हैं तो Indian monsoon के बारे में अगर बात करें तो already आप लोगों को पता है कि जो monsoon word है यह Arab contributors के दुआरा दिया हुआ है मौसिम word से आता है जिसका मतलब होता है reversal of the wind तो reversal of the wind से यह चले आती है कई सारे effect यहां पर हमें देखने को मिलते हैं जो सबसे पहला effect हम लोग देखेंगे Tibetan play 2 का effect पहले देखेंगे आपको पता है पहले काम करते हैं जरह map पे आते हैं मैप से हम लोग जरह समझने की कोशिश करते हैं क्या चीज़ है यहां पर आपको पता है कि Tibetan play 2 है यहां पर Tibetan play 2 आ जाती है और यह Tibetan play 2 near about 4 km यह जिसको आप बोल सकते हैं 4000 meter यह उची है हाइट पे है और आपको साथ में यह भी पता है कि इधर में भी mountain है और धर भी mountain है मतलब यह basically तिबतन play 2 एक तरीके का inter-mont play 2 है तो यह एक inter-mont play 2 है मतलब कि दो play 2 दो mountain के बीच में यह आया हुआ है उपर के साइड में आ जाती है जो हमारी कुनलुनशियान है और साथ में नीचे के साइड में आ जाती है जो हिमालिया है इन दोनों के कारण से होता क्या है कि यह जो region है वो high insulation की वज़े से उपर से sun से high energy ले ले लेता है और high insulation की वज़े से यह heat बहुत जादा हो जाता है इसके heat होने के कारण से कई सारी चीजें बदल रही होती है क्या चीज बतल रही होती है अब हम लोग इसी को discuss करेंगे अब जरह यहाँ पर एक और चीज ध्यान से सुनिएगा अगर कोई माल लेते हैं कि wind इधर से आ रही है suppose इधर से wind आ रही है तो अंदर की side में जब यह जाती है तो एक यह physical barrier बन जाती है physical barrier बनने का मतलब है कि बहुत सारी हवाओं को यह रोग देती है number one number two jet stream एक चीज होती है जिसको हम लोग अभी आगे देखेंगे उस jet stream को यह काफी ज्यादा impact या फिर influence कर रही होती है अपने इस height के कारण से इस height के कारण से बहुत ज्यादा है यहाँ पर differences देखने को मिलते हैं इसको हम लोग अभी आगे बिसकस करते हैं जरा देखते हैं फ़ले tip button play two के बारे में tip button play two के height मैंने आपको बताया भी 4000 meter या 4 km होती है इस बहुत ज्यादा height होने के कारण से यह एक barrier बना होता है and due to this enormous height यह insulation बहुत ज्यादा receive करता है जिसके कारण से जो इसकी temperature है वो 2 से 3 degree ज्यादा अपने neighboring area से ज्यादा temperature यह receive कर रहा होता है इसमें अगर बात करें कि इस temperature के कारण इस insulation के कारण अब आपको पता ही है insulation के कारण से यहाँ पर heat आती है heat भी एक तरह की energy है जो ms delta t देती है delta t यहाँ पर 2 to 3 degree centigrade यह ज्यादा दे दे रहा है यह आपको clarity आ गई है it is also one of the most important geographical control on the general atmospheric circulation in the region अब थोड़ा से atmospheric circulation के बारे में देख लेते हैं और हमारा जो पुराना climatology का chapter है हाला कि paper one तो हम लोगों ने नहीं देखा है लेकिन एक बार कुस्टो idea होगा या आपको उसी idea के basis पर हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो आपको पता है कि अगर माल लेते हैं यह हमारी earth है this is our earth जहां पर यह हमारा zero degree है या फिर equator भी आप इसको बोल सकते हैं इस equator के बाद यहाँ पर tropic of cancer आ जाती है और उसके उपर में 66 and half हो जाती है जिसको हम लोग horse latitude भी बोल रहे होते हैं तो this is basically horse latitude और इसके उपर में यह 90 degree वाली polar latitude आ जा रही होती है यहाँ पर हमें tropic of cancer है ही तो कोई दिकत नहीं है चलिए एक है अब यहाँ पर हमें होता क्या है कि चुकि इस line पे equator पे सीधी insulation आती है सीधी insulation आने के कारण से यह low pressure region बना होता है low pressure के कारण से होता क्या है यहाँ पर जब भी कोई चीज माल लेते हैं यहाँ पर बहुत जदा अगर heat पड़ रही है जैसे इस area में बहुत जदा अगर heat आ रही है तो heat के कारण से इसका temperature high हो जाएगा तो यह area high temperature हो जाएगा और ideal gas equation बोलती है कि यह low pressure हो जाएगी प्रशर लो हो जाएगी तो सीधी सी बात है यहाँ कि हवा जो होगी वो गरम हो जाएगी गरम होने के बाद यह उपर उठना शुरू कर देगी तो जैसे ऐसे उपर उठेगी यह clouding करते जाएगी और जब यह cloud उपर high पर पहुँच जाएगे तो क्या होगा यह rainfall करना शुरू कर दे रहे होते हैं और इस rainfall के कारण से यहाँ पर high rainfall जमा हो जाती है high rainfall यहाँ पर देखने को मिल जाती है और यह rainfall को ही हम लोग बोलते है conventional rainfall यह सब तो आपको पता यहोगा मैं फटावट रिवीजन करा रहा हूँ के वल conventional rainfall हो जा रही होती है नीचे अगर low pressure बना होता है तो जैसे ही उपर जाएगी वो high pressure बन जाती है high pressure के कारण से अब यह और उपर नहीं जा सकती है इस वज़े से distribute हो जाती है distribute होने से एक रास्ता चला जाता है जो north pole की तरफ चला जा रहा होता है और दूसरा रास्ता चला जा रहा होता है जो south pole की तरफ जा रहा होता है यह तो clarity है अब यहां से आपको देखने को मिलेगा कि हवा की जो air है उसकी sinking देखने को मिलती है हमें इस 30 degree के near about के region में sinking देखने को मिलती है इस वज़े से ये region जो है वो high pressure region बन जा रहा होता है साथ में हमें पता है कि जो polar region है वो काफी यादा cold होता है और cold होने के कारण से यहां के temperature बहुत जादा low हो जाएगी तो pressure यहां पर काफी जादा high हमें देखने को मिल जाएगा High pressure होने के कारण एक बाद शियो रहा है कि यहां पर भी हमें sinking of air देखने को मिल जाएगी तो यहाँ पर भी basically syncing हो रही होती है Sinking होने के कारण से again यह हवा इदर उदर distribute हो जाएगी distribute हो जाएगी अब इदर तो कुछ जाने को है नहीं तो साड़ी हवा नीचे distribute हो रही होती है इस distribution के कारण से इदर से भी हुए हवा distribute हो यह एक cycle यह complete हो गया है दूसरी cycle ये इधर चल रही है जहां से ये warm air आ रही है warm air और इधर से cold air तो this is cold air क्यों क्योंकि cold air mass या फिर polar area से आ रही है और यहां पर ये warm air है क्योंकि equator side से आ रही है तो यहां पर air rise कर जाता है क्यों rise कर जाता है क्योंकि यहां पर front formation हो जा रही होती है तो front formation के कारण से इस तरीके से हमें wind की एक cycle मिल जा रही होती है यहाँ पर दूसरी cycle हमें again यहाँ पर इस तरीके से मिल जाती है और यह पूरा का पूरा हमारा air circulation बन जा रहा होता है इस पूरे cycle को हम लोग बोलते है headly cell और इस तरीके से हमारी headly cell सामने आती है जिसमें beach वाली जो cell है इसको हम लोग feral cell बोलते है क्योंकि feral नहीं इसको बताया था इस तरीके की चीज़ को feral नहीं बताया था इस सारा चीज़ आप लोग ने NCRT में अपने basic atmosphere में या फिर basic climatology के section में आप लोग ने पढ़ा होगा हम लोग इसकी detailing देखेंगे जब हम लोग paper one की पढ़ाई करेंगे हलाकि इसकी जरूरत है इसलिए मैंने इसको यहाँ पर discuss किया हुआ अब देखें जरा है यहाँ पर हमें एक idea लग गया है काम करते है color को change करते है ताकि एक अच्छे से idea लगा let us take black यहाँ पर low pressure है इसलिए air जो होती है ऊपर उठेगी और इस तरीके से एक circulation बना हुआ होगा जहाँ पर हमें इस तरीके की circulation देखने को मिल जाएगी यहाँ पर depression हो रही है similarly यहाँ पर भी depression हो रही है और इस तरीके से यहाँ पर भी एक circulation बना हुआ होगा जहाँ पर ऐसी air आ रही होगी अब यहाँ से यह warm air जा रही है आगी यहाँ पर front formation हो रहा है और ultimately यह पूरा का पूरा cycle complete हो करके रखा हुआ है clear हो गया clear area का मतलब clear sky होगी यहाँ पर cloud वगर है देखने को हमें नहीं मिलेंगे और यहाँ पर rainfall condition भी बहुत ही poor रहेगी या न के बराबर रहेगी यहाँ तक तो clear हो गया यह सब चीज़े clear है अब ज़रा एक और चीज़ देखिए मैं इसको पूरा erase कर रहा हूँ यह माल लेते हैं north pole है this is our south pole ठीक है बीच में कहीं पर माल लेते हैं equator है अब हमें क्या होता है कि equator पर पता है कि हमारी जो insulation होती हो बहुत ज़ादा होती है और insulation आगी क्यों घटे आती है यहाँ पर 8 km होती है और यहाँ पर 18 km होती है अब ज़रा दीखेएगा atmosphere के बारे में atmosphere के बारे में आप लोगों को पता होगा कि इस तरीके से हमें troposphere मिलती है troposphere की region मिलती है फिर उसके बाद से stratosphere की region मिलती है stratosphere काफी उपर चला जा रहा होता है फिर यहाँ पर mesosphere मिलती है और ionosphere और फिर ultimately एक्जोस्फियर हो जा रही होती है, यह तो यह आपको clarity होगी, यहाँ पर कोई doubt नहीं होगा, लेकिन जो हमारी air चल रही है, air को हम लोग red color से देख लेते हैं, जो हमारी air चल रही है, यह equator है अगर, माल लेते हैं equator और यह pole का इलाका है, कोई भी not pole, south pole में से कोई भी ले सकते ह यहाँ पर air basically rise की थी, तो जिसके कारण से atmospheric circulation आया था, यहाँ पर air sink कर रही है, तो sink कर रही है, तो cloudy तो होगा नहीं, तो 여ाँ पर basically हमें इस तरीके का एक cycle देखने को मिला था, यह cycle देखने को मिला था, यहाँ से यह cycle देखने को मिला था, اور ultimately हमें इस तरीके की चीज़े रही थी, question ये उड़ता है, क्या इसके उपर ये beyond, क्या पूरा vacuum है क्या, नहीं, यहाँ पर भी air है, बट ये air, free air होती है, इस free air की जगा पर इसको हम लोग बोलता है, frictionless air या frictionless surface, frictionless surface, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि जो मैं बता रहा हूँ, वो book में नहीं लिखा है, ये recent study, recent development है, अब जरा यहाँ पर देखिए, अगर हम लोगों ने देखा है, कि ये जो इलाका है पूरा, यहाँ पर अगर हमारी जो मैं yellow color से color कर रहा हूँ, ये इलाका अगर air का है यहाँ पर, तो air अल्रेटी यहाँ पर, इसके कारण से extra pressure में हो जाएगी, होगी कि नहीं होगी, compact होने के कारण से ये high pressure पे आ गया है, clear, यहाँ पर relatively कम pressure लग रहा है, low pressure लग रही है, जिसके कारण से ये इलाका कम pressure में है, low pressure में है, अब होगा क्या, हवा कैसे चलती है, high pressure to low pressure, तो एक air यहाँ पर भी नई air generate हो जाएगी, नई मतलब कि ये jet stream नहीं है, this is something other than jet stream, जिसको कि हम लोग बोलते हैं, upper air circulation, कुछ समझ में आया, upper air circulation के बारे में क्या है, यह हम लोग थोड़ा सा अलग हट करके पढ़ाही कर रहे है, थोड़ा सा और clarity के साथ देख रहा है, तो यहाँ पर हमें कह सकते हैं कि यहाँ पर, यहाँ पर एक अदग तरीक, अलग तरीकी कि हमें circulation द एर आगे की और move कर रही होती है, और यह भी air, monsoonal activity को या फिर atmospheric circulation को impact कर रही होती है, अब जरा इतना समझ गया है, तो अब हम लोग जरा आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए, it is the most important geographical control और इस तरीके से यह पूरी की पूरी atmospheric circulation को impact कर रही होती है, एक चीज हम लोग न देखा है यहाँ पर, कि अगर suppose माल लेते हैं कि इस इलाके में equator आके रखा हुआ है, आगे की इलाका ऐसे ही आएगा जहाँ पर हम लोग कहेंगे 30 degree की line है, इसी तरीके से आगे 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 जो 60 degree की line होगी, यहाँ पर air rise कर रही है, यह हमारी air है, और ultimately यह air, यह यहाँ से rise क करके रखी हुई है, और ultimately आगे की ओर move कर रही है, move करके 30 degree पर यह sink कर रही है, यह clear है, थोड़ा सा 3D figure बन रहा है, समझ में आ रहा होगा आपको, यहाँ पर फिर air मुचल रही होती है, ultimately यहाँ से फिर rise कर रही होती है, यह जो rise और sink है, यह normally तो आपको हर जगा scene देखने को मिलेगा, लेकिन बीच में एक जगा आएगी जिसको कि हम लोग बोल रहे है हमारा Tibetan Plateau, इस Tibetan Plateau पे हमें surface कुछ अलग तरीके का Tibetan Plateau पे हमें जो चीजे हैं वो थोड़ी unusual देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर insulation काफी ज्यादा होगा, और इस insulation के कारण से यहाँ पर again low pressure create हो जाए की sinking करने के, जैसे धक्ती निगरे पे देखिए sinking हो रही है, लेकिन यहाँ पर air rise करेगा और इस air rise करने के कारण कई सारी अलग चीजने, अलग घटनाए हो जाएंगी, इसी वज़े से तिबबत की Plateau को अलग से पढ़ना काफी important हो जाता है, and that is why यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि Plateau of Tibet affects the atmosphere in two ways, एक तो separately पहले तो physical barrier बना जाता है, और दूसरा जो था high level heat source बन जाती है, फिर बोल सकते हैं इसी को कि हम लोग low pressure region बन जा रहा होता है, इतना clear हो गया है यहाँ पर, तिबबत अन Plateau के बारे में आपको पूरी idea लग गई, अब ज़रा आगे थोड़ा सा session लंबा होगा, लेकिन climate के बारे में आपको पूरी clarity आ जाएगी, और ऐसी आपको simple language में बात करेंगे, ताकि कोई भी book ना देखना पड़े, book में काफी complex language में लिखा हुआ है, इसलिए असानिक साथ समझेंगे, तिबबत के Plateau की सारी कहानी समझ में आगी, अब इस air में जसी यह मा लेते हैं कि 23 degree, 23 and half है, है ना, ये ट्रॉपिक आफ कैंसर है भाई, करकर देखा है, तो इसी के just उपर में यहां कहीं आपको 30 degree दिख रहा होगा, और यहां पर basically air की sinking हो रही होगी, air की sinking हो रही होगी, लेकिन साथ ही साथ यहां पर air rise भी कर रहा है, यह air rise भी कर रहा है, तो rise करने की कारण से यहां पर कुछ अलग फिनॉमिना होगी, उस फिनॉमिना को हम लोग अभी थोने देरने दिखने हैं क्या फिनॉमिना हो रही है, और continuously इसी मैप पे हम लोग locate करते रहेंगे, ताकि सबका accumulative effect हमें समझ में आ जाए, इनियन मौनसून में ज तरह बन जाता है, at the beginning of June, होता क्या है यहां पर, subtropical jet stream यहां पर completely disappear हो जाती है, एक काम करते हैं, चलते हैं पहले, jet stream के बारे में पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद से हम लोग अपने इस theory के बारे में आएंगे, ताकि और अच्छे से clarity आ जाएगी, तो चलते हैं पहले jet stream क बारे में अगर आप देखेंगे, तो jet stream एक क्या होती है, jet stream के बारे में, अब देखेंगे गजरा, यह माल लेते हैं हमारी troposphere है, हलाकि जो होता है, troposphere inclined होती है, बट यहाँ पर simplicity के लिए सीधा रख लेते हैं, अराम से समझ में आ जाएगा, इस troposphere के just उपर, आपको एक region मिलता है, जिसको हम लोग बोलते है, tropopause, ठीक है, क्यों tropopause होता है, क्योंकि सीधी सी बात है, troposphere तक यह temperature decrease कर रही होती है, फिर temperature increase होना शुरू हो जाता है, तो इन दोनों के बीच में एक transition zone बनता है, जो की temperature का यह जो, कह लिजए, anomaly है, उसको balance कर रहा होता है, इसी temperature anomaly में एक wind बह रही होती है, जो काफी speed में होती है, और यह west to east बह रही होती है, इस wind को हम लोग बोलते हैं, काफी high speed wind होती है, high speed मतलब 300 से 400 किलोमेटर प्रती घंटा की speed से चलती है, high speed wind, इसको हम लोग बोलते हैं, jet stream, यह jet stream, meandering बना रही होती है, इसे आप देख सकते हैं, it is the most prominent movement in upper air, westerly wind, westerly क्योंकि west to east बह रही होती है, irregular होती है, concentrated होती है, meandering band बना रही होती है, question यह उठता है कि why this meandering band, meandering band इसलिए बना रही होती है, 8 effect, दूसरा effect यहाँ पर देखिए, coriolis effect लग जाता है, coriolis के कारण से, यह जो wind लगातार, अपने right direction में move करना शुरू कर देती है, क्योंकि हम लोग बात करना है, अपने north hemisphere की, तो हम मा लेते हैं कि यह हवा चली, और यह अपने right के remove कर रही है, तो right के remove करेंगी, तो इस तरीके से हमें movement देखने को मिलेगा, अब यह meandering basically दो तरीके की होगी, clear करते हैं इसको और आगे बात करते हैं, meandering हमें दो तरीके से देखने को मिलेगी, कैसे दो तरीके से, यह मा लेते हैं कि हमारा, काट देते हैं surface, यह हमें एक surface है, और यह हमारी मा लेते हैं कि front भी हो जाएगी इधर से, इधर से जब आप देखेंगे तो front भी हो जाएगी, मेंडरिंग हमें इस तरीके से यहाँ पर देखने को मिलेगी यह मेंडरिंग और दूसरा एक और मेंडरिंग देखने को मिलेगा हमें इस तरीके से यानि कि यह जो wind है वो double मेंडरिंग कर रही है horizontal भी direction में मेंडरिंग कर रही है यानि यह three dimensional wind है three dimensional wind है जो की अपने right side में और top side में दोनों जगहों पर pressure anomaly face कर रही है pressure anomaly यह pressure anomaly basically दो तरीके से है एक तो pressure difference के कारण से ही हो रहा है दूसरा जो हो रहा है वो हो रहा है Coriolis के effect की वज़े से Coriolis force की effect की वज़े से हो रही है हलकी सी movement हुई उस movement के कारण से लगातार यह अपने right direction में move कराने की कोशिश कर रहा होगा दूसरा है pressure जो high to low हमेशा move कराने की कोशिश कर रहा होगा इन दोनों का cumulative effect हमें jet stream के रूप में 3D wind के रूप में meandering के रूप में देखने को मिल जा रहा होगा और इसी कारण से meandering built बन रही होती है इतनी clarity आ गई meandering तक की बात क्या हो रही है next बोलती है it is a kind of geostrophic wind अब देखिए geostrophic wind क्या होती है हमें अगर किसी भी wind पर देखें तो wind पर हमें 3 forces लग रहा होती है एक force लगता है जो pressure gradient होता है कि gravitational wave के कारण से gravitational force के कारण से हमें एक wave देखने को मिलती है या इसी को हम लोग बोल सकते हैं कि यह buoyancy force है buoyancy force लग रही है because air is a fluid air fluid है तो इस वज़े से buoyancy force लग रही है और इसके उपर एक तीसरी force लगती है जिसको हम coriolis force बोल रहे होते है coriolis force इन तीन force का जब हम accumulative करेंगे एक साथ जोडेंगे और जब pressure gradient mg यानि gravitational force को balance कर देता है तो ये और ये cancel हो गया केवल और केवल ये horizontal direction में चल रही होती है और ये जो horizontal direction है this movement is basically because of coriolis force और इस coriolis force के कारण से जो wind बहती है जो केवल और केवल horizontal direction में wind बह रही है उसको हम लोग बोलते है geostrophic wind geostrophic wind ये तो आपको clarity होगी ही यानि कि अब देखिए हमारा जो ये jet stream भी move कर रहा हो क्या कर रहा है horizontal movement ही तो कर रहा है हो रहा है कि नहीं हो रहा है west to east में horizontal movement कर रहा है थोड़ी मोड़ी meandering है थोड़ी मोड़ी उससे ज़्यादा फरक नहीं पड़ता है बट basically ये west to east meandering करते हुए बह रहा है यानि ये एक तरीके का geostrophic wind हो गया तो यानि jet stream जो होती है वो एक तरीके की geostrophic wind होती है clear हो गया और ये wind travel कर रही होती है यहाँ पर दू इलाका है जहाँ पर jet stream बह रही होती है एक इलाका है जो देख सकते हैं आप middle latitude की side में है जो winter में shift हो करके चली जाएगी इस इलाके में अभी आप लोग देखें कैसे shifting हो रही है अब जर आते हैं काम करते हैं shifting ही देख लेते हैं जैसे माल लेते हैं कि यह हमारी earth है यहाँ पर जब summer का मौसम है जब summer का मौसम है और दूसरे side ले लेते हैं जब winter का मौसम है यह माल लेते हैं इधर लिख लेते हैं winter और इधर माल लेते हैं summer तो summer के season में क्या होता है कि sun rays जो है directly troposphere के उपर मतलब कि यहाँ पे ट्रॉपिक आफ कैंसर पे आना शुरू हो जाती है और इस वज़े से जो IT सीजन एवो मूव कर जाती है कुछ इस तरीके से IT सीजन मूव करेगा तो यानि कि लो प्रेशर जोन बेसिकली मूव कर गया है इस लो प्रेशर जोन के मूव करने के कारण से उपर भी हमें मूवमेंट इस तरीके से देखने को मिल जा रही होती है तो यह low pressure हो गया, उपर में high pressure हो जाएगा, फिर इधर low pressure हो जाएगा और ultimately pole area में high pressure तो बना ही हुआ है तो इस तरीके से हमें थोड़ा सा changes देखने को मिल जाती है और वही अगर winter के मौसम बात करें तो ITCZ कुछी इस तरीके से move कर रही होती है तो low pressure zone हलका सा 5 degree मीचे चला जाता है और इस तरीके से low pressure बन जाता है, यहाँ पर यह high pressure बन जाता है अगर मा लेते हैं 23 degree यहाँ पर है तो 20 degree पे चला जा रहा होता है हमारा high pressure similarly जो 66 degree पे होता था वो near about 45-50 degree के near about में चला जाएगा low pressure और ultimately pole area में तो हमें 90 degree पे हाँ तो high pressure बना ही हुआ है तो यहाँ पर कहता है कि जो कह लिजे की jet stream है वो move कर रही होती है इस middle attitude इलाके में यह इलाका कौन साइब 20 degree to 45 degree के बीच का इलाका है जो की shift हो करके कहां चला गया है यहां चला गया है और यह जो इलाका बन रहा है वो आप कह सकते हैं कि 35 degree से 45 degree के बीच का इलाका है तो आप देख सकते हैं summer के मौसम में यह है summer का मौसम और यहां पर देखे 35 to 40 degree के बीच में चला गया है और winter के मौसम में देख सकते हैं कि 22-45 डिगरी के बीच में चला गया या 35 डिगरी के बीच में कुछ भी बोल सकते हैं तो basically जो jet stream है वो एक ही jet stream है दूसरी एक और jet stream होती है जो polar area में बहर रही होती है और ये front formation की कारण से होती है इसकी हमें यहाँ पर जरूरत नहीं है वो हम लोग जब paper one physical geography में देखेंगे तो वहाँ पर मैं detailing के बारे में दोलों के बारे मताऊंगा इस jet stream फिलहाल हम लोग किवल और किवल इस वाले jet stream पर focus कर रहा है कौन से वाले jet stream पर ये वाले jet stream पर जिसको हम लोग बोलते हैं सब ट्रॉपिकल जटे स्ट्रीम ये jet stream पर हम लोग focus कर रहे है है इसका नाम बोलायाता है सब ट्रॉपिकल जटे स्ट्रीम क्लियर हो गया काफे detail में हम लोग देख रहे हैं फोलसी समय लगेगा, आराम से देखते रहते हैं अब ये बोती है कि जितनी भी इंड फोर्स आज हमारी जेट फ्रीम ये ये इप सरफिस की जो वेडर कंडिशन उसको काफिया इंपैक्ट कर रही होती है जटी के बारे में समझ में आ गया आगे बढ़ते हैं तो the influence of jet stream on the origin of development of Indian monsoon may be appreciated from the following description by the summer and winter season बात करें अगर अपर air circulation हम लोग देख रहे हैं winter season में अब जड़ा देखिए winter season में और winter season में और winter season में काम करते हैं यहां पर देखते हैं winter season में हमें पता है कि हमारी जो jet stream है वो move कर रही है क यहां से 20 degree से लेकर के 35 degree के बीच में तो 20 degree से 35 degree के बीच में move कर रहे हैं यानि अगर इंडिया के पार्ट के बारे में बात करें तो इंडिया का पार्ट इसमें mid latitude वाला region आ जाता है मालत है कि हमारा इंडिया का पार्ट है इंडिया के पार्ट में अगर आप आएंगे तो य धर से ये south का party start हो जा रहा होता है यहां पर हमारी गुजरात आ जाएगी इस तरीके से ये region आ गया 23 degree ये beach से गुजर रहा होता है ये आपको पता ही है यहां से just नीचे यानि कि ये region हो गया 35 degree region ये हो गया तो इन दोनों के beach का जो region है ये जो कह सकते है region है basically इस region में jet stream move कर रही है लेकिन क्या surface पर है क्या नहीं कहां पर है ट्रोपो पॉज में है तो एक तरीके से बोल सकते हैं कि ये अगर India का continent है या बोल सकते हैं इंडिया का surface है तो इस India के surface से उपर कहीं पर यहां पर jet stream इस तरीके से move कर रही है इतना clear हो गया ये jet stream actual में हुआ क्या है कि अपने 45 degree से नीचे आई है 45 degree से नीचे आने के कारण से हुआ क्या जहां से अगें सुनना है 45 degree से नीचे आने पर हुआ ये है कि जैसे ही ये नीचे के side में shift होने की कोशिश करेगी इस तरीके से यहां पर आ जाएगा तिबतन प्लेटू इस तिबतन प्लेटू के कारण से एक wind जो है वो north के side में तूट करके चली जाएगी और दूसरी wind move कर जाएगी इंडिया के side में तो basically यहां पर कह सकते हैं कि jet stream है उसका bifurcation हो गया दो पार्ट में तूट गया one side चली गई जो नदन side की हो गई और दूस आप जड़ा यहां पर देखिए दा अपर एयर वेस्टरली जट स्क्रीम जो इस एरिया में फ्लो कर रही है विकाज आफ विंटर मोशन ड्यू टू टू एक्वेटर वर्ट शिफ्ट आफ अपर एयर सर्कुलेशन या अपर या नॉर्पोलर विल्ट डूरिंग नदर्न वि यह एक पार उपर चली गई यह दूसरी पार नीचे चली गई है क्योंकि बीच में हिमालिया आ गया और साथ में यह तिबबत का पठार आया हुआ है इस इलाके के कारण से बाइफर्केशन हो गया एक इलाका हिमालिया के साउथ में चली गई यह दूसरा ब्रांच जो है व पर हुआ क्या यह जो हमारा पाकिस्तान का रीजियन है या फिर कैली जे राजस्तान का जो थार का एरिया है यह हाई प्रेशर बन गया है क्यों हाई प्रेशर बन गया है ठंड का मौसम है डेजर्ट है जल्दी ठंडी हो जाती है जल्दी ठंडी हो जाएगी तो कम यहाँ पर temperature रहेगा, temperature कम रहेगा, तो pressure high बन जाएगा, इलाका समझ में आ गया, ये इलाका high pressure का zone बना रहता है, इस high pressure के कारण से अब जरा अगें ध्यान से समझने की जरूरत है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा 3D figure है और थोड़ा सा complexity ज्यादा है, अब यहाँ पर देखिएगा, चुकि यहाँ पर इस तरीके से high pressure बना हुआ है, अब देखिए यहाँ पर, यह माल लेते हैं कि हमारा पाकिस्तान या फिर राजस्थान का region है, और यह हमारी आगे की माल लेते हैं कि North East का इलाका इदर माल लेते हैं इस इलाके में high pressure बना हुआ है, कहाँ पर? सर्फेस पे, तो सर्फेस के उपर क्या बना हुआ है? लो प्रेशर बना हुआ है, इस लो प्रेशर के कारण से हमें पता है, यहाँ पर कौन सी wind blow कर रही है, jet stream blow कर रही है, और हमें पता है कि यह wind या कोई भी wind low pressure के और attract होती जाएगी, यानि कि यह जो south वाली branch आई है, यह और attract हो रही है, किधर के side में? पाकिस्तान के side में, क्यों? क्योंकि high pressure बना हुआ है, high pressure की कारण से इसके just उपर में low pressure बने हुई है, और इस तरीके से jet stream इंदिया के main land में लगातार खिचते हुए चला आएगा, clear हो गया? तो इस वज़े से यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो anti-cyclonic clock wise condition होती है, तो इस तरीके से यह इधर के side में shift हो जा रही होती है, फिर उसके पास से besides the upper air westerly jet stream also cause periodic change in general water condition because they lie over the temperate low pressure cyclonic wave which moves from west to east under the influence of upper air westerly jet stream across the Mediterranean sea and all that. यहाँ तक clear हुआ क्या चीज़ है? वेस्टरली jet कैसे अंदर क्योर आ रही है? कैसे अट्रैक्ट हो रही है? आगे बढ़ते है जरा इसको मैं release करता हूँ ताकि लाश वाला पर अगर आप दिखे. अब बोलता है कि यह जो wind से यह जो storm है actual में frontal नहीं है ओव्यसी बात है फ्रेंट थोड़ी ना बना है यह तो jet stream बनी हुई है और यह jet stream जो है basically वो high pressure और पाकिस्तान के कारण से और यह क्यों बना है? Mediterranean region में अगर देखेंगे अगर map देखू मैं बना है नहीं map नहीं बना है कोई बात नहीं यहाँ पर देखते हैं इस अलाके में उपर आईए यहाँ पर आपको map देखने को मिल जाएगा तो वहाँ से आपको और clarity आ जाएगी यहाँ पर देखिए यह हमारा इलाका Mediterranean का region है this is Mediterranean Mediterranean इलाका यहाँ पर temperate cyclone बनके रखा हुआ है इस temperate cyclone से यहीं से तो jet stream आ रही है यह जट इस्ट्रीम अंदर क्योर में अट्रैक्ट हो गई क्योंकि यहाँ पर इलाका high pressure का बना हुआ है color को change करते हैं ताकि समझ में आएगा यहाँ से निकल करके आ रही है और लगातार यहा लगातार यह बारिश करते हुए आ रहा है बारिश करते हुए आ रहा है और इंडिया में आ गया है इंडिया में आ गया बारिश कर रहा है कोई दिक्कत नहीं है कब विंटर के मौसम में थंड के मौसम में तो यहाँ पर temperate cyclone के कारण से या फिर बोल सकते हैं extra tropical cyclone के कारण स हमें यह पूरी की पूरी سीन देखने को जोदा है तो जोड़ी श्त्रीम में वापस से हम लोग अपनी वापसी करते हैं और जोड़ी सीन में हम लोगhernे देखा था कि wijजब सीथ या अधा सीन से उसकी कारण से हमें precipitation देखने को मिल जा रही होती है and abrupt decreasing air temperature clear हुआ क्या चीज़ है जितना abrupt temperature मतलब जितना cool होते जाएगा उतना ज्यादा high pressure बनता जाएगा high pressure बनेगा तो उसके ऊपर में मतलब की just tropopause में low pressure बनता जाएगा low pressure बनता जाएगा तो jet stream और ज्यादा attract होते जाएगी clear जैसे यह winter जो हमारी जो western disturbance से pass on हो जाएगी तो jet stream अब उपर की ओर में shift होना शुरू हो जाएगा कैसे shift होना शुरू हो जाएगा condition अब अपरेल वाली आनी शुरू हो जाएगी धीरे धीरे जहां पर हमें जो system है जो हमारा jet stream का जो movement है वो अब हमें दिखना शुरू हो जाएगा किस तरीके से यह जैसे माले ते एकवेटर था यह हमारी jet stream इस इलाके में move कर रही थी लेकिन अब यह जो disturbance है जैसे ही खतम हो जाएगा मतलब मन्त पासवान हो जाएगा मतलब की जन्वरी फर्वरी का मन्त आ जाएगा तो pressure जो है वो अब जो solar raise उपर के side में थी नीचे के side में थी वो उपर आना शुरू हो जाएगी उपर आने के कारण से insulation अगेर प्रसर जो हमारी pressure की जो built है वो change होनी शुरू हो जाएगी और जो 20 डिगरी पे हमारा high pressure बन रहा था वो shift हो करके वापस से अपने 30 डिगरी पे built के beyond या फिर north side में चली आएगी और इस तरीके से jet stream का जो इंडिया में effect था वो पूरा का पूरा खतम हो जाएगा जैसे ही यह April cross हो जाएगा तो jet stream के बारे में थोड़ा समझ में आया क्या चीज़ है summer monsoon में आ गया summer condition में winter condition में jet stream कैसे move कर रही है clear हो गया और clear करते है जरा tropical easterly jet stream के बारे में अब देखते हैं जरा जो की किसलिए बन गी है किसके कारण से तिबद के कारण से और यह बन गई along the Kolkata Bangalore बेट अब जरा दिखिए आपर ओके यहां पर हमारी इंडिया है इस तरीके से के बलो के वल टॉप सर्फेस बनाने की जरूरत है बाकी उसके आगे और बनाने की जरूरत नहीं है यहां पर हमारी jet stream यह blow कर रही थी ठीक है कहां से यह हमारी बहर रही थी कह लिजे की 30 degree से ले करके 45 degree के बीच में blow कर रही थी मौसम कैसा है summer का मौसम है कोई दिकर नहीं है गर्मी का मौसम है यहां पर हमारी तिबबत का प्लेटू है यहां पर भी एक air rise कर रही है क्यों क्योंकि temperature बहुत जादा है जिसके कारण से low pressure बन गई है low pressure बनेगी तो air उप उपर आएगा वैसे ही move कर जाएगा right side में क्यों right side में क्योंकि north hemisphere में है और Coriolis force इसको move करा देगी तो Coriolis के कारण सी अपने right side में move कर गई है right side में जैसे ही move करेगी यह आ जाएगी कहां पर यह आ जाएगी attract हो जाएगी way of Bengal के side में उठी कहां है जमीन पे चल रही है क्या surface पे नहीं कहां चल रही है उपर कही है atmosphere में ट्रोपोपॉज में इस ट्रोपोपॉज वाले stream को हम लोग बोल देते हैं jet stream और यह जो jet stream normally जो westerly के रूप में बहर रही होती है वो इस case में east से west क्यों move करना शुरू कर दी है देख सकते हैं इधर के side में east है इधर के side में west है तो east से west में move करना शुरू हो जाती है और इसी कारण से इस वाली wind को हम लोग बोलते है tropical easterly jet stream समझ में आया क्या चीज़ है और clarity के साथ बताता हूँ समझ में और अच्छे से आएगा यहाँ पर काम करते हैं एक map पे चलते हैं और map से आपको ज़्यादा अच्छे से clear आ जाएगा वापस अपने पुराने वाले map पे चलते हैं इंडिया वाले map पे ओके यहाँ प summer के मौसम में हम लोगों ने देख लिया था कि इसी इलाके में temperate इलाके में jet stream blue कर रही है जो की westerly jet stream है जो normal तरीके से यही होती ही है लेकिन इस normal तरीके में यहाँ पर जो हमारी यहाँ पर जो हमारी तिबबत का प्लेटू है यह तिबबत का प्लेटू high insulation या high heat के कारण से यहाँ पर temperature इसका काफी जादा high हो गया है जिसके कारण से pressure इसका काफी जादा low हो गया है इस low pressure के कारण again यहाँ पर air rise कर गई rise करने के कारण से यहाँ पर cloud बना cloud बनने के कारण चुकि यह north hemisphere में है तो अपने right side में इसकी जितनी भी wind है वो move कर जाएंगी और ultimately यह move करके इधर के side में आ जाएंगी और ultimately यह move करके चली जाएंगी कहाँ पर Arabian peninsula या फिर बोल सकते Arabian sea में क्यों क्यों क्योंकि move कर रही है right side में right side में move करते ही अब देखिए basically इसका movement कहाँ दिख रहा है effective movement यह direction है east का यह direction बेस्ट का तो effectively जब आप top से देखेंगे over the top से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि movement basically उल्टा हो गया है कुछ इस तरीके से movement हो गया है actual में jet stream हमें इस direction में देखने को मिलती लेगिन अब उल्टी direction में आ रहा है देख सकते हो उल्टी direction में movement हो रहा है इसी लिए हम लोग इसको बोलना है sub tropical easterly jet stream अब समझ में आ गया jet stream easterly वाली क्या चीज़ है special case है केवल और केवल टिबत के प्लेटू के कारण से वना है और केवल और केवल समर के सीजन में बने गाई है clear अब ज़रा वापस से आते हैं अपने jet stream के side में अब इस jet stream में हम लोग ने देख लिया कि हाँ tropical jet stream extend कर जाएगी north of टिबत से और यह flow कर जाएगी किधर कोलकाता बैंगलोरू एक्सेस के side में कोलकाता बैंगलोरू side में आ जाएगी these upper easterlies descend to permanent high pressure area क्यों permanent high pressure area क्योंकि यह high pressure अगर बना हुआ होगा तो इसके just उपर में बना होगा low pressure और इसी low pressure की तरफ यह मालेते हैं कि तिबतन प्लेटू है यहां से low pressure बनी है यह उपर high pressure बनी है movement यह jet stream का हुआ है जिसको हम लोग सब tropical easterly jet stream बोल के रखे हुए है jet stream और यह move कर जाएगी किधर low pressure कोई भी हवा low pressure ही चलेगी ना high pressure to low pressure और इस तरीके से हम लोग देख लिए कि यह east से west side में move कर रही है तो यह अपने high pressure area की तरफ attract होते जाएगी over the southern Indian ocean और यह बना कहा हुआ है देख लीजिए वही southern ocean यहाँ पे southern southern side में आ गया ना southern Indian ocean side में क्योंकि यहीं से हवा ऐसे बू करती है यहीं करती है तो इस area में आ करके dump कर जाएगा इस area में आ करके गिरना शुरू हो जाएगा subside करना शुरू हो जाएगा this naturally intensify यह जो होता है बलकि यहाँ पर जो system हुआ है क्या system हुआ है एक बार देखिए यहाँ पर फिर से एक बार मिटा करके मैं दिखाता हूँ क्या system हुआ है यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया था कि मा लेते हैं यह इंडिया का अगर टिप है तो यहाँ पर ITCZ इस तरीके से अंदर के side में move कर जाती है जो हमारी wind trade wind कुछ इस तरीके से move कर रही थी और अपने left side में move कर रही थी because of what because of southern hemisphere अब यह उपर जब आएंगी तो अपने right side में move कर जाएंगी क्योंकि यहाँ पर north hemisphere आ गया है right में Coriolis force इसको move करा देगा तो इस area में जो यह Indian ocean का इस area है यहाँ पर बनी हुई है high pressure कैसे बनी हुई है again इसको जड़ाइज करके दिखाता हूँ यहाँ पर हमारी माल लेते हैं कि यह पूरा का पूरा अर्थ again यह माल लेते हैं पूरी की पूरी हमारी अर्थ है यह हमारी अर्थ है यहाँ पर हमारा zero degree है और चुकि insulation इस area में ज़्यादा मिल रहा है तो ITCZ move कर गई थी इधर तो उपर का pressure area भी इसी तरीके से built चमक गया था और नीचे वाला भी pressure built तो उपर इस तरह से shift हो जाएगा तो यह अगर low pressure है तो यह वाला कैसा है high pressure यही पर वो सारी की सारी जो jet stream है आकर कि यहीं subside हो रही है यही वो इलाका है high pressure का यही वो low pressure का इलाका है यही वो तिबतन प्लेटू है जो low pressure पर बनी है उपर इसका high pressure बना हुआ है और इस तरीके से jet stream move कर जा रही है अब clear हो गया तो यह basically जो jet stream कह सकते हैं subside कर रही है वो इस इलाके में southern hemisphere में आकर के subside कर रही है जहां से movement होगी हवा की tropical यह सब क्या है यह सब trade wind है यह सब trade wind है जो horizontal direction में चल रही है यह horizontal है यह vertical है तो horizontal direction में चलेगी और ultimately equator को cross करके इंडिया के side में move कर जाएगी clear हो गया तो high pressure it is from high pressure cell on shore wind यह वही trade wind है blowing towards the thermally induced low pressure area developed in the northern plain of Indian subcontain clear हो गया तो खाफी detail में देखा है हम लोगोंने सारी चीजे clear हो गई होगी क्या है आगे अगर बात करें after crossing equator such wind becomes south westerly क्योंकि again वही Coriolis right side में move करा दिया and are known as south westerly summer monsoon clear these surface wind have vast potentiality for south westerly summer monsoon and precipitation it is therefore clear that strengthen the easterly jet stream is directly related to intensification of permanent high formed over the southern Indian ocean तो permanent high pressure यहाँ पर बना होगा अरसी कारण से यहाँ पर पूरी की पूरी इस तरीके कि हमें system देखने को मिल रही होती है clear हो गया यह risk करता हूँ ताकि आगो clarity के साथ दिखेगा during summer monsoon के season में जो northern hemisphere है low pressure region बनेगा कहां कहां पर low pressure मतलब जहां पर temperature काफी ज़्यादा होगा temperature ज़्यादा कहां होगा जो थार का desert होगा यानि पाकिस्तान का area या फिर राजस्तान का जो जैसल मेर का area है यह इलाकत temperature बहुत high बनी होगी इस temperature high के कारण से low pressure बन जाएगी इस low pressure के कारण से जितनी भी साउथ वेस्ट विंड्स हैं वो अट्रैक्ट होते जाएंगे अब देखें हाँ पर ये बन गया है पेशावर वही पाकिस्तान में और नॉर्थ वेस्ट यानि की राजिस्तान के रिया में देखेंगे तो इंटेंस हीटिंग अफ ग्राउंड दूरिंग अप्रेल मई एंड जून बट एस लॉंग एट पोजीशन ओफ अपर एयर जेट स्ट्रीम इस मेंटेंड एबब द सर्फिस लो प्रेशर ऑफ हिमालिया डाइनमिक साइक्लोन कंडिशन इरान पाकिस्तान और इस देखने को नहीं मिलती है क्योंकि यहां पर किसी भी प्रकार की कह लिए लिए नहीं भी विंड आए मॉइस्चर जब तक नहीं रहेगा तब तक यहां पर किसी भी प्रकार की रेंफॉल हमें देखने को नहीं मिल सकती है क्लियर हो गया है यहां तक तक तो सीन अब देखिए इट मी भी नोटेड आउट डैट मॉनसून अराइविन जो अमारी में अगमार है और नौर्थ इश के एरिया में फिर अल्टीमेटली जो होती है बारिश बारिश हो जाती है इसको अभी हम लोग देखते हैं क्या सीन है ब मौसम है जून का यानि मौसम चल रहा है समर मौनसून समर का सीजन चल रहा है समर के सीजन में हमें पता है कि किसी भी पतार की जट इस्ट्रीम इंडिया में नहीं आपाएगी जो भी जट इस्ट्रीम आएगी वो सब ट्रॉपिकल इस्टरली जट इस्ट्रीम आएगी के साइड में चली गई और तिबत के कारण से पोजीशन लेके रखी होई है 40 डिग्री नॉइट जो नॉर्थ एक लेटिटूड है जिन इस तरीके से इंपॉर्टन फैक्टर हो जाता है इसको जटी स्ट्रीम को अपने साइड में खीचने के लिए तो यह सब तो खेर आलरी हम लोग ने डिसकस कर लिया है यह पर कुछ बताने वाली बात नहीं है जो हमारे हमारे इन सहावें वो कहते हैं कि the abrupt onset of monsoon summer in the beginning of June is prompted by hydrodynamic effect of हिमालिया hydrodynamic का मतलब हो गया जो ओरोग्राफिक rainfall होती है तो ओरोग्राफिक की वज़े से यह बारिश हो रही है thermally induced low pressure यह सब चीजे तो normally है इसमें कोई दिक्कत नहीं है आगे बात करें अगर तो देखिए summer time में यहाँ पर बता रहा है summer time में जो थोड़ा सा main खेल होता है main game summer में ही है क्योंकि यहाँ पर तिब्बतन प्लेटू गरम हो जाती है और गरम होने के कारण से anti-cyclonic condition यहाँ पर anti-cyclonic condition का मतलब वही है कि जहाँ पर low pressure बीच में बन जाएगा आसपास के इलाके high pressure से बने हुए और इस कारण से यहाँ पर wind आ जाती है और ultimately इस तरीके का एक anti-clockwise system बन जाता है जिसको हम लोग anti-cyclone बोलते हैं just for your concept केवल यहाँ पर बात किया गया और यहाँ पर कोई चीज नहीं है इस कारण से यहाँ पर जो wind है वो उपर के साइड में उपर उठ रही होती है और इस तरीके से सब ट्रॉपिकल जेट इस्ट्रीम का एक easterly jet stream को बना दे रही होती है और जो south india में south indian ocean है उसको high pressure और ज्यादा intensify कर देती है जिसके कारण से जो southwest monsoon develop हुई है वो और ज्यादा strong हो जाती है यहाँ पर बाते क्या हुई है बाते यह हुई है यह इंडिया है जो हमारी ITCZS move कर गई है यहाँ पर हमारी south east फिलहाल अभी trade winds है यह trade wind move करके इधर के side में अंदर आ गई है अंदर आने के कारण से इसको हम दो बोलते है southwest monsoonal wind और यह पूरा का पूरा इलाका easterly jet stream के कारण से यहाँ पर जब sinking हो गई है sinking के कारण से यह trade wind और ज्यादा strong हो गई है इस strong होने के कारण से अब जो wind अंदर की और जा रही होगी southwest monsoon बन करके यह और ज्यादा स्ट्रोंग बन के जाएगी और ज्यादा मॉश्चर उठा के लेके जाएगी और ज्यादा इंडिया में बारिश कर रही होगी है क्लियर देटा क्लेक्टेड बाई मॉनेक्स सपोर्ट दा हायर आफ इंडरी यह सब कुछ खास नहीं इसको छोड़ दिया आगे बात करते हैं on the southern side of this high air anti cyclone the direction of air flow is from east to west and in fact these easterly wind blowing in the mid tropical troposphere are known as tropical easterly jets तो tropical easterly jet बगरे के बारे में तो अलड़ी हम लोगोंने काफी कुछ डिसकस करी लिया है यह हमारी पूरी के पूरी empty in के द्वारा कही हुई theory के बारे में था जहां पर empty in काफी हद तर काफी detailed manner में Indian monsoon को डिसकस कर दिये थे जो की हमारे हैली साहब के द्वारा या फिर front गया था अगर हम दो देखें हमारे हेली साहब के द्वारा क्या बोला गया था एक area ले ले लेते हैं हेली ने बोला था कि केवल और केवल जो thermal gradient होती है उसके कारणा से बनता है यानि कि जो sea breeze और land breeze है उसके कारणा से होता है तो यह गलत हो गया था गलत प्रूफ करने वाले ते फ्लान साहब फ्लान ने बोला इटी सीजड होता है आईटी सीजड के बाद में कुछ recent development रूज ती जहां पर यह बोला गया था कि केवल और केवल आईटी सीजड ही नहीं होता है बहुत सारी और भी चीज़े होती है इसके improvement को ले करके MP इन साहब ने बोला कि देखिए there is a jet stream and it functions differently in summer monsoon as well as in winter season तो अलग-अलग सीजड में jet stream अलग-अलग तरीके से function कर रही होती है उसके function के बारे में इन्होंने detailed discussion कर दिया जो कि हम लोग ने पूरा system देख लिया है jet stream के बारे में already हम लोग ने देख लिया है अब हम लोग जरा आते हैं कि monsoon के कारण से और भी कुछ effects होते हैं और भी कुछ अलग-फिनॉमिनाज होती है जो recent में खुजी गई है और काफी आदा impact कर रही होती है इसमें सबसे important एक फिनॉमिना होती है जिसको हम लोग बोलते ह एल नीनो concept ठीक है एल नीनो concept होती है अब एल नीनो concept क्या होती है पहले इसको discuss कर लेते हैं फिर उसके बाद से चीजों को समझने की कोशिश करेंगे क्या है अब देखिए यहाँ पर यह है हमारा South America इस South America में यह इलागा आता है पेरू का तो this is basically पेरू और इस पेरूवियन post बोला आता है यहाँ पर यह कौन सा इलागा है यह अर्जेंटीना हो जाती है ठीक है चिली हो जाती है अर्जेंटीना हो जा रही होती है ठीक है अब यहाँ पर जो है पेरूवियन करेंट इस तरीके से यहाँ पर move कर रही होती है कैसी करेंट है यह western side में है cold current होती है लेकि सारी चीजे कही जाती है जैसे upwelling का एक reason दिया था यहां पर मिलिक दे रहा हूँ upwelling का कई सारे reasons दिये जाते है जैसे एक reason दिया जाता है bird dropings कि bird की जो dropings होती है वो यहाँ पर कैलिजे टोपोग्राफी इस तरीके का बना देती है ocean के post के पास में कि upwelling होनी शुरू हो जाती है कुछ लोगों का कहना है कि नहीं नहीं density differentiation होती है इस कारण से यहाँ पर upwelling होनी शुरू हो जाती है कुछ लोगों का और भी बहुत सारा कुछ कहना है not important छोड़ सकते हैं आप उसको फिलहाल में upwelling होती है तो जब upwelling होगी आप फिलहाल देखिए यहाँ पर cold current है cold current होनी के कारण से यह जो region है यह बना होता है high pressure region इस high pressure region के कारण से यहाँ पर air sink करती है कैसे sink करती है ऐसे sink करती है यहाँ पर air sink कर रही होती है 3D figure है द्यान से समझेगा 3D figure sink कर रही है Sink करने का मतलब है कहीं से ऊपर भी उठना चाहिए जो ऊपर उठती है वो बिसिकली उठती है इस Australia के इलाके से और इस तरीके से आगे move कर जाती है और इस तरीके से यहाँ पर sinking होती है और यहाँ पर वापस से movement इस तरीके से आ जा रहा होता है यह movement बहुत जरूरी होता है otherwise इलाके में Australia के इस इलाके में देखिए यहाँ पर low pressure बनेगा तो low pressure बनेगी तो हवा उपर उठेगी हवा उठेगी तो सीधी सी बात है यहाँ पर cloud बनेगा तो दो रास्ते एक तो यहाँ से यह उपर उठा है एक साइड इधर गया है दूसरा साइड जाएगा हमारे इंडिया के साइड में इस इंडिया के साइड में यहाँ पर भी low pressure create होती है और यह वाला कौन सा pressure है यह high pressure है यह high pressure है और high pressure कहाँ पे इस इलाके में ITCZ के जस्ट नीचे वाले इलाके में ताकि southwest मौनसून को यह strong करेगा और ultimately इंडिया में बारिश कर रही होगी यह clear दिख रहा है तो basically यह वो cycle होगी जो depend कर रही होगी इंडिया के साइड में wind की force जाएगी या नहीं जाएगी तो low pressure ह हवा यहाँ पर यह बादल उठा बादल उठा तो यहाँ पर बादल बारिश हो रिश कर रहा है अपना बारिश हो रही है यहाँ पर basically sinking हो रही है कि इस इलाके में पिरुवियन कोस्ट में क्योंकि cold current है और यह high pressure cell बना हुआ है लेकिन इस इलाके में होता क्या है जब upwelling यह special phenomenon होनी शुरू हो जाती है तो यह इलाका cold current की बजाए warm current आ जाती है यहाँ पर और इस warm current के कारण अब जो pressure high pressure बना होता था वो high pressure की बजाए अब यह low pressure region बन जाता है इस low pressure region के कारण अब यहाँ से mountain इस तरीके से battle बनना शुरू हो जाता है इसको battle बना देते हैं यहाँ पर battle बनना शुरू हो जाता है और इस battle के कारण से यहाँ पर rainfall होनी शुरू हो जाती है कहाँ पर पेरू में पेरू में हर 2-3 साल या 5 साल पे flooding की situation बाल की situation देखने को मिलती है and that is because of the upwelling condition which happened a special occasion of on the Peruvian coast तो इस तरीके से condition होनी शुरू हो जाती है जब यह condition इस तरीके से होनी शुरू हो जाएगी तो यहाँ पर बन जाएगा low pressure low pressure की कारणर से जो यह cycle इस तरीके से move करती थी पलट जाएगी अब यहाँ पर देखिए low pressure बन चुका है low pressure की कारणर से हवा उपर उठी और ultimately आस्ट्रेलिया में इस तरीके से movement श्टार्ट हो जाएगा और यह cycle का जो direction है वो change हो जाएगा इस change होने के कारणर से इसको हम बोलते है reversal of cycle इस cycle को खुजा गया था walker साहब के द्वारा और इसी वज़े से इसका नाम रख़ा गया था walker cycle और यह cycle जब उल्टी हो जाती है जब यह condition जो circulation है उल्टी हो जाती है तो अब क्या होगा अब यहाँ पर erase करते हैं और देखते हैं क्या होगा यह इलाका अब बन गया है low pressure का लो pressure बनने के कारणर से यहाँ पर air rise कर गई rise करने के कारणर से अब movement हो जाएगा इधर के side में यहांपर movement चला जाएगा इधर और साथ में आगे क्या बढ़ पाएगी क्या यहांपर नहीं यहांपर movement नहीं हो पाएगी और ultimately केवल और केवल इसी इलाके तक यह सीमित रह जाएगा और यहीं पर केवल और केवल रह जाएगा अब यहाँ पर क्या होगा कि यह इलाखा रिसीव नहीं कर पा रहा है जो यहाँ की wind है और इस कारण से यहाँ पर जो monsoonal activity हो सकती थी strong हो रहे थी वो अब strong नहीं होगी बल्कि weak हो जाएगी और इस weak होने के कारण से जो monsoon condition इंडिया face करता वो face नहीं करेगा ये जो मॉनसून या फिर पानी न बरसने की कंडीशन या rainfall न होने की कंडीशन होती है इसी को हमरों बोलते है L Nino Condition यानि कि इस L Nino Condition में हुआ क्या है की upwelling होनी शुरू हो गई है और इस upwelling होने के कारण से जो Peruvian Coast high cost पे बना होता था high pressure पे बना होता था वो अब low pressure पे आ गया है जो walker cycle Australia में rain करावती थी वो अब उल्टी होकर के पेरू के coast पे heavy rainfall करा रही है reversal हो गया और इस reversal के कारण से इंडिया में drought condition या फिर सूखे की condition देखने को मिल जाती है और इसी पूरी process को हम लोग बोलते हैं L-nino condition clear हो गया क्या चीज़ है अब जड़ा theory समझने की कोशिश करते हैं ताकि और clarity आ जाएगी क्या चीज़ है L-nino के बारे में देखेंगे तो L-nino इसको मतलब child Christ भी बोलते हैं क्योंकि ये 25 December के near about में हो रही हो थी इस बज़े से बोलते हैं Indian monsoon is also influenced by L-nino Southern Oscillation and Somalian इसके बारे में देखेंगे ये पहला number है ये दूसरा number है ये तीसरा number है पहले में लोग बात करेंगे one number की L-nino के बारे में फिर Southern Oscillation फिर उसके बारे से सोमालिया के बारे में बात करेंगे फिलाल L-nino को समझते हैं तो L-nino एक warm ocean current होती है जो की Peru coast पे सामने निकल के आती है दिसंबर के मौसम में इसलिए चाइल्ली क्रैस्ट के नाम से जना आता है ये cold Peru current जो actual में flow हो रही थी उसकी जगा पर warm replace कर देती है और इस कारण से जो condition Eastern Australia और Indonesia में देखने को मिलती वो अब उल्टी होना शुरू हो जाती है The appearance of L-nino reversal of condition there and develop warm condition over the Eastern Pacific यानि पेरुवियन कोस्ट में गरम condition यानि की low pressure region बना दिया बारिश करा दिया जो की होना चाहता आस्ट्रेलिया में लेकिन उल्टा हो गया है cold condition आ गया और इसकारण से यहाँ पर warm motion current produce हो जाती है पेरुवियन कोस्ट पे और ultimately जो rainfall होती है वो नहीं होगी In brief, the occurrence of L-nino result in a weak monsoon causing drought, flood and failure across in India समझ में आ गया क्या case है तो पूरी condition already हम लोग ने map से समझ लिया है बस उसको words में यहाँ पर लिख दिया है Southern Oscillation के बारे में अब देखते है Second Number पे ज़्यादा कुछ हंतर नहीं है Same सी चीज है बस यहाँ पर pressure के मावले में मतलब थोड़ा सा pressure का calculation कर लिया जाता है इस Southern Oscillation में होता क्या है यहाँ पर अगे जड़ा देखिएगा एक काम करते हैं यहाँ पर होता क्या है कि हम लोग pressure को count कर रहे होते हैं मतलब pressure difference देख रहे होते हैं यहाँ का एक pressure होता है इस pressure और यहाँ का pressure होता है ठीक है यहाँ का pressure अगर यहाँ का pressure low है यहाँ का pressure high है यानि कि पेरू का pressure माइनस ऑस्ट्रेलिया का Eastern Australia का pressure Southern Oscillation और इस Positive Southern Oscillation के कारण से इंडिया में Heavy Rainfall देखने को मिलता है Heavy Rainfall लेकिन वही अगर ये Value Negative दे दे तो इसको हम लोग बोलते है Negative Southern Oscillation इस Negative Southern Oscillation के कारण जो Rainfall इंडिया में Heavy होनी चाहिए थी वो अब Draught Condition में सामने आ जा रही होती है यानि की Negative Southern Oscillation is related with L-Nino concept and Positive is related with La Nina concept दोनों के समझ में आ गया L-Nino, La Nina का मतलब क्या चीज़ है तो बस वही चीज़ यहां पर बुला गया है Southern Oscillation is named ascribed to the Seesaw Pattern of Meteorological Changes जो की Pacific और Indian Ocean में Observe की जा रही होती है इन दोनों के pressure difference में देखी जा रही होती है Generally क्या होता है कि जो surface pressure Pacific का होता है वो higher होता है Peru आलिसाइड का और Indian Ocean का pressure जो होता है वो low होता है यह होती है normal condition monsoonal condition and this inversely related with the rainfall this suggests that जब low pressure Indian Ocean पे रहेगा winter मौसम में यानि की positive oscillation रहेगी positive हम लोगों ने जो अभी देखा है it is good for Indian monsoon बढ़िया चीज होती है लेकिन वही अगर उल्टा हो जाता है कि यहाँ पर जो होता है negative sudden oscillation देखने को मिल जाती है तो इस तरीके की condition से बहुँ ज़्यदा दिक्कत हो जाती है और ultimately monsoon जो होनी चाहिए होती है वो weak हो जाती है इसको सबसे पहले देखा गया था Gilbert Walker के द्वारा और इसी वज़े से इस सेल का नाम Walker सेल रख दिया गया था clear हो गया क्या चीज़ है तो हम लोगों ने लिनो देख लिया हम लोगों ने सदन oscillation देख लिया चलते हैं जरह सोमालियन करेंट की रव और सोमालियन ओशियन के बारे में देख लेते हैं क्या कुछ है सोमालियन ओशियन के बारे में एक बार थोला सा इसको भी देख लीजे कुछ खास है नहीं जस्ट एक थियोरी है तो एक बार फड़ावट पढ़ लेते हैं इसको कि जो oscillation है बिसिकली दो से साथ साल में देखने को मिलता है यानि कि L-Nino और जो यह ला निना की condition होती है यह बिसिकली दो से साथ साल में flip करता रहता है oscillation देखने को मिलती है इसलिए इसको हम लोग बोलते है sudden oscillation तो इस वज़े से इसको sudden oscillation बोलते है ये pressure difference से चक्की आ जाता है कैसे एक ताहिती में और दूसरा होता है डार्विन में ताहिती और डार्विन है कहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर ये जो इलाका है इस इलाके में आ जाती है ताहिती और आस्ट्रेलिया का port है जिसको हम बोलते हैं डार्विन तो इन दोनों के pressure को basically चेक किया जाता है अगर ताहिती का pressure डार्विन से जादा है ये वाला high है तो positive sudden oscillation देखने को मिलता है good for monsoon लेकिन अगर ये low हो जाता है और negative sudden oscillation हो जाती है तो उस समय हमें weak monsoonal condition देखने को मिल जा रही होती है clear हो गया तो बस वही चीज़ यहाँ पर बोल रहा है its representative system in the Indian ocean cycle a negative value of sudden oscillation low pressure Peru coast पे high pressure Indian ocean पे और इस तरीके से ये जो poor condition of monsoon देखने को मिल जा रही होती है clear sudden oscillation is closely linked with the walker circulation देखा अभी हम लोगों ने कि दोनों के दोनों basically एक ही चीज़ है या कह सकते है कि link चीज़ है तो high positive ultimately lead to zone of low pressure over Australia और ये convective cloud बनाएगा और अच्छी खासी rainfall करेगा और बढ़िया चीज़ हो जाएगी लेकिन वही अगर उल्टा होता है walker circulation जो होती है उल्टी हो जाती है तो हमें उल्टी चीज़ देखने को मिल जाती है और ultimately इस तरीके से पूरी system देख लिया हम लोगों ने यानि कि अगर positive value of southern oscillation होती है तो वहाँ पर cold peru current रहेगी strong red wind बनेगा accumulation of water हो रहा होगा और rise in thermocline देखने को मिल रहा होगा और इस तरीके से हमें पूरी की पूरी जो condition है वो हमारे favor में Indian monsoon के favor में देखने को मिल रही होगी next जो चीज़ है वो हाती है हमारी Somali current Somali current third चीज़ आयाती है already हम लोगों ने एक देख लिया El Nino के बारे में दूसरा हम लोगों ने देख लिया Enso के बारे में या फिर Southern Oscillation के बारे में तीसरी अब देखने वाले है हम लोग Somalian current के बारे में कुछ खास नहीं है यहाँ पर एफ्रीका है इस आवर एफ्रीका ठीक है इस एफ्रीका पे यहाँ पर आपको दिखेगा कि यहाँ पर Somaliya के डाकू से याद होगा आपको यहाँ पर Arabian Peninsula इस तरीके से बन जाता और इंडिया का पार्ट आ जाता इस तरीके से ठीक है यहाँ पर मारी शिलंका हो गई और यह Ultimately Equator आ गया यहीं पर हमारी वो High Pressure बनी हुई है इस High Pressure की कारण चाहे वो Easterly Jet Stream हो यहीं आकर के स्टिंक कर रही है चाहे वो Southern Oscillation Walker Cell हो यहीं आकर स्टिंक कर रही है तो इसी इलाके में यह जो High Pressure है इसको Super High बनाने की कोशिश की जा रही होती है जिससे की जो Low Pressure इंडिया में बना हुआ है यह Low Pressure इस South की कारण से लगातार अट्रैक्ट करेग और Ultimately Horizontal Direction में यह Winds जो है South East Wind जाकर के इंडियान मौनसून के ओर टक्रार ही होंगी सुमालियन करेंट भी कुछ इसी तरीके का है तो सुमालियन करेंट भी जो होता है वो अपने Direction Flow को हर 6 महीने में बदल र रहा होता है इन Exceptional Year और 6-7 साल पे Low Pressure Area in the Western Arabian Sea become High Pressure Zone यह इलाका High Pressure बन जाता है और High Pressure बनने के कारण से ही यहाँ पर Cyclones डवलफ हो जा रहे होते हैं और Ultimately Weaker Monsoon यहाँ पर देखने को मिल जाती है क्योंकि यहाँ पर दीखिए High Pressure अगर बनेगा सीधी सी बात है इलाका Distribute हो जाएगा जो भी Winds आ रही होती है वो Distribute हो जाएंगी और यहाँ पर जो Concentration होनी चाहिए थी वो Concentration नहीं हो पाएगी तिबतन प्लेटू के बारे में देखा फिर हम लोगों ने Somalian Current के बारे में देखा और सारी की सारी कंडिशन को देख लिया तो हम लोगों ने Monsoonal Activity देख ली कि हमारे Summer में क्या हो रही है हमारे Winter में क्या हो रही है अब हम लोग जब देखते हैं Burst of Monsoon के आखिर में यह जो Bur रहा है देखते हैं देखें Burst of Monsoon का मतलब है कि अचानक से जब Rainfall स्टार्ट हो जा रही होती है तो इसको हम लोग बोलते है Burst of Monsoon जनरली देखिए ऐसा ही हमें Indian Monsoon सिस्टम में देखने को मिलता है जहां पर केरला कोस्ट पे केरला कोस्ट पे एक जून को इसके अलावा अनम यह Burst देखने को मिल रहा होता है क्यों हो रहा होता है Burst अभी थोड़े देर में समझते हैं फिलहाल जड़ा थियोरी पे आते हैं The onset over the Indian subcontinent is abrupt and dramatic. It is always accompanied by turbulent weather. Burst of Monsoon is associated with a certain basic change in general upper air circulation over Asia. कौन से air circulation है वही जटी स्क्रीम वाली circulation है. मई और अपरेल में insulation heat होने के कारणा से धीरे धीरे जो southwest monsoon है अब वो flow होना शुरू हो जाता है warmation की तरफ बट नॉर्थ वर्ड सर्ज जो है वो अचानक से देखने को मिलता है जब subtropical jet stream और जो एल निनो वाली condition थी मतलब की जो wind walker cell के कारण से आ रही थी वो दोनों के दोनों accumulate होना शुरू होती है और ultimately north ये जो southwest monsoon है वो देखना शुरू हो जाती है how are in my and early June when the thermal condition are satisfied मतलब की इंडिया में low pressure बन चुका होता है जब तो jet stream पूरी तरीके से disappear हो चुकी होती है और ultimately हिमालिया के south में जो ये कह लिजे की सब ट्रॉपिकल easterly आ रही है वो अपर ट्रफ बनाते हुए ultimately पूरी की जो कह लिजे की jet stream है उसको और strong करवा देती है और ultimately यहाँ पर rainfall होनी शुरू हो जा रही होती है defined monsoon circulation from the sea on the land is established summer monsoon generally begin late May in most part of the south east Asia but over India ये delay हो जाती है और ultimately इस तरीके से condition हमें देखने को मिल जा रही होती है कोटेश्वरम भी हमारे contributor है जोग्राफर है उन्होंने भी बताया था इसी seem condition के बारे में जैसा के हम लोगों ने अभी discuss किया है जहाँ पर anti-cyclonic condition डवलप हो जाती है राजस्थान के area में और तिबतन प्लेटू पर भी इस तिबतन प्लेटू पर anti-cyclonic condition डवलप होने के कारण से यहाँ पर एक easterly jet stream निकल जाती है जो कि इंडिया के south में आ करके adjust करती है circulation pattern और southwest monsoon को और ज़्यादा strong बना रही होती है the mentioned upper air circulation paved the way for advance of southwest monsoon current over the subcontinent the monsoon current therefore prevailed the throughout India and depth of the monsoon in India is about 6.5 km और इस तरीके से हमें पूरा का पूरा system इस तरीके से पूरा पूरा monsoon हमें देखने को मिल जा रहा होता है the abrupt travel of monsoon is of great climatic and social significance to the people of subcontinent of India the onset of monsoon put and end to scratching weather तो इस तरीके से पूरी की पूरा system देखने को मिलती है गर्मी के दिनों में हमें लू टाइप की काल बैसा किया बहुत सारी local winds होती है उसको देखने को मिलता है और इस तरीके से हमें काफी जादा जो monsoonal condition होती है वो देखने को मिल जा रही होती है तो सारी चीज़े हम लोग ने discuss कर लिया सारी चीज़ें समझ में आ गई है next to concept आता है वो होता है breaking monsoon break का मतलब यह होता है अब ज़रा फिर से ध्यान से समझ जीएगा यहाँ पर देखिए यह map बनाता हूँ मैं और map से ही समझनी की कोशिश करेंगे क्या चीज़ है यहाँ पर map को थोड़ा छोटा करते हैं और यहीं तक समझ में लेते हैं क्या चीज़ है अब देखिए southwest monsoon आई थी अट्रैक की थी यहाँ पर हमारी western घाट है यहाँ पर हमें यह इस्टन घाट है दो पार्ट में टूट जा रही होती है एक पार्ट हमारी बन जाती है जो इधर के साइड में दूसरी पार्ट चली आती है इधर से ultimately parallel होते हुए गारोखासी जनती और ultimately इंडिया क्योर में चली जा रही होती है यह wind निकल रही होती है गुजरात के side से और ultimately यह दोनों के दोनों gangetic basin या gangetic plane पे मिलती है और आगे बढ़ती है और इस तरीके से यह इलाका मतलब की इधर का जो region है वो इस वाले southwest मौनसून से बारिश करा देता इधर का जो region है वो ultimately इस वाले जो कह लिजे की दूसरा वाला जो पार्ट है उससे बारिश होना शुरू हो जा रही होती है यह बारिश सबसे जादा नौर्टीश में होती है और ultimately आगे बढ़ते बढ़ते खतम होती जाती है चूंकि इसके अंदर में moisture बहुत जादा limited होता है इस moisture limited moisture के कारण से जब यह राजस्थान पंजाब और उत्राखंड इस area में पहुंसती है तो यहाँ पर बारिश नाम मातर के लिए करती है फिर कहा सकते हैं less than 25 cm rainfall कर रही होती है क्योंकि इसके अंदर moisture नहीं बचा है dry हो चुकी है dry होने के कारण से कहीं से इसको rainfall मतलब की moisture मिला नहीं मिला नहीं तो सीजी सी बात है बारिश नहीं कर पाया और इस तरीके से जो southwest mountain ने निकल जा रही होती है खतम हो जा रही होती है basically फिर मौसम ये पुरा मौसम होते होते October का season चला जाता है और October सितंबर October के बाद से ultimately होती क्या है कि यहां पर जो कहा लिजे insulation है वो insulation की जो tendency होती है या sun की जो position होती है वो change हो जाती है और sun की position change होने के कारण जो हमारे पास sub-tropical jet stream है वो jet stream जो 35 degree से 45 degree की और move कर रही थी वो shift हो करके 22-35 degree के बीच में आ जा रही होती है यह वही shifting है जिसके कारण से jet stream दो पार्ट में टूड जा रही होती है एक तिबबत के south से निकलती है और एक तिबबत के north से निकल जाती है इस jet stream के movement के कारण से ultimately यह जो tropical आ रही थी वो आ रही थी कहां से यह आ रही थी Mediterranean से इस Mediterranean में यहाँ पर बना रहता है temperate cyclone और इस temperate cyclone के कारण से ultimately यह बारिश करते हुए आ रही होती है और बारिश करते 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 यहाँ पर इंडिया में पहुंसती है और ultimately जो हिमाचर प्रदेश जो हमारे जम्मू कश्मीर पंजाब और जो यह कह लिजे आजस्थान का इलाका इसको बारिश कर देती है चुकि इसके पास में Mediterranean Sea से फिर उसके बाद से Black Sea से फिर उसके बाद से Castian Sea से बारिश उठाके मतलब पानी उठाके मौश्चर उठाके ले करके आती है लेकिन उत्तर प्रदेश से बिहार के आगे जैसे ही बढ़ती है जारखने के इरिया में इसमें मौश्चर खतम हो जा रहा होता है मौश्चर खतम हो जाती है आगे इसको अगें सेंटैक्सियल बेंड आफ हिमाले के कारण से Bay of Bengal में पहुचती है Bay of Bengal में पहुचेगी तो अच्छा खासा यहां पर पानी मिला हुआ है पानी, water, moisture अवेलेबल हो जाता और जैसे ही यह वापस से इंडिया में एंटर करती है यह इलाका आ जाता है चिन्नई का और चिन्नई में चुकि यहां पर अच्छा खासा moisture आ गया तो बहुत ही heavy waterfall बहुत ही heavy rainfall करती है और इस कारण से चिन्नई में हर साल flooding condition हो जा रही होती है क्यों flooding condition हो जा रही होती है समझ में आ गया होगा यह जो वापस से monsoon आ रही है जो return हो रही है जो यह jet stream के कारण से आ रही है इसको हम लोग बोलते है retreating monsoon या फिर renewal of monsoon यह monsoon जो होती है वो आ रही है देखेंगे आप north east direction से इस वज़े से इसको हम लोग बोलते है north east monsoon यानि कि जो monsoon actual में थी वो southwest थी और जो retreating है जो उल्टी आ रही है वो north east monsoon rain के लिज़े हवाएं है समझ में आ गया तो north east basically जो होगी वो winter के season में होगी और summer के season में जो होगा वो southwest का monsoon होगा और इस तरीके से दोनों में बारिश हो रही होगी लेकिन इन दोनों में जब बारिश होगी तो एक इलाका है जो सितंबर अक्टूबर में खतम हो जा रहा होगा और दूसरा फिर ये number से start हो जा रहा होगा बीच में one month gap आ जाती है ये जो one month gap है इसी को हम लोग बोलते है break in monsoon जहां पर बारिश नहीं हो रही है समझ में आ गया क्या चीज़ है बारिश नहोंने का reason क्या है अब हम बज़रा इसके बारे में अगर देखें break in monsoon के बारे में तो the migration of monsoon rainfall zone is one of the major sub-seasonal variation of the summer south-westerly monsoon monsoon जो है वो continuous process नहीं है हमेशा नहीं होती है बलकि seasonal activity होती है और ये अलग-अलग तरीके से हो रही होती है लेकिन जब इसको locally देखा जाए तो active and break monsoon respectively and where exist and time scale ranging few days to few weeks और इस तरीके से monsoon वापस reappear होती है annual cycle के रूप में और इस तरीके से जो चीज़े हो रही होती है उसी कौम लों बोलते हैं कि वो break in monsoon हो रहा होता है clear हो गया आगे अगर बात करें तो periodic duration there will be a rapid succession of weather disturbance or storm lasting few days are referred to as active period of monsoon period during which there is no rainfall a few days are break period of monsoon during an active phase tropical easterly jet stream strong हो जा रही होती है आपर circulation और इस तरीके से हमें system देखने को मिल जा रहा होता है तो ये पूरा का पूरा break in monsoon session के बारे में था काफी कुछ लिखा हुआ है इसको आप लोग पढ़ लीजेगा जितना discuss करना था जितना technicality थी वो मैंने आप लोगों को बता दिया है अब इसके आगी जब आप देखेंगे तो इसको आप लोग देखेंगे अगें same चीज वही लिखी हुई है बस अलग-अलग लंबे चोड़े word में लिखा हुआ इसको आप लोग पढ़ लीजेगा और पढ़ने के बाद फिर उसके बाद से notes बना लीजेगा same चीज अगर आपको कोई doubt होता है तो again वो description box में टेलिग्राम चैनल के link दी ही हुई है वहाँ पर आप जोइन करके अपने doubt को पूछ सकते हैं अब next topic आता है हमारा onset of monsoon के मतलब किस date में कहां तक ये पहुच रहा होता है तो onset of monsoon के बारे में बात करें तो ये होती है rain is viewed in monsoon literature as worst of monsoon बात ही कर लिया हम लोग ने worst of monsoon के बारे में पूरा हम लोग ने topic ही देखा है it is commonly in the form of thunderstorm prediction of onset of monsoon health former to select the suitable crop क्योंकि हमारे पाफ तीन तरीके की cropping होती है राभी, खरीफ और जायर अलग-अलग monsoon condition के हिसाब से ये बोया जा रहा होता है जिसे नौर्थ इस्ट के दौरान में हम लोग रभी की cropping कर रहे होते हैं सौथ बिस्ट के दौरान में हम लोग खरीफ की cropping कर रहे होते हैं तो इस तरीके से ये जो IMD के कारण से जो forecast किया जा रहा होता है monsoon का वो काफी हद तक हमारे यहां की जो कहली जाए agriculture है उसको impact कर रहा होता है now next thing is progress of monsoon मतलब कि monsoon कि इस तरीके से progress कर रहा होता है तो जब monsoon आता है तो सबसे पहले obviously वो श्रिलंका को hit करेगा श्रिलंका को hit करने के बाद जो हमारी अन्मान निकोबार है वहाँ पर hit करता हो यह hit करता है मई में मई में hit करने के बाद यह फिर माला बार कोस्ट में पहुंसता है केरल में और एक जून को यहां पर rain fall करना शुरू कर देता है हाला कि कभी कभी late होती है लेकिन यह late basically हो रही होती है because of all these atmospheric circulation उसका cumulative effect देखने को मिलता है जिसके कारण से rainfall में या monsoon के पहुचने में late होता है इसी कारण से news में आप लोगों ने सुना होगा कि monsoon एक हफ़ते की देरी से पहुचेगा या इस तरहीके से चीजे हो रही होती है clear आइसो लाइनस ऑन्दाएक्चली आइसो हैट बोला जाता है जो similar rainfall होती है उसको बलाता है uniform या कहanie एक जैसी rainfall होती होती है उसको है talvez ज्याव पर आइस देखिंडबск एक चली आती है जो बेफ बंगॉल साइड में चली आती है और दूसरी अरेबियन सी में चली आती है अरेबियन सी से मुंबई में 10 जून को बारिश होती है सेंटरल इंडिया में 15 जून तक बारिश होती है और वही जो हमारी बेफ बंगॉल वाली रिजियन है उसके कारण से 15 पंदरा जून को जा करके म्यंगमार के अराकान योमा में बारिश हो रही होती है उसके बाद में यहां दिया हुआ है अब जैसे साउथ वेस्ट मौनसून यहां पर इस तरीके से आई यहां पर यह मई में रेनफॉल करती है यहां पर भी यह अनमानिकोबार मई में रेनफॉल कर रही है जब यह केरला कोस्ट पे पहुँखती है तो यह एक जूम हो जाता है एक जूम से ये पूरा का पूरा इलाखा रेन्फॉल करना शुरू ओता है मुंबई में ये पंद्रा जूम तक पहुचती है और पांडर शूमा में बेसिकली पंद्राा जूम को rainfall कर रही होती है और ultimately अंदर move करके इस तरीके से अंदर move कर जा रही होती है यह जो first wing बोल सकते हैं first कैलीजे की wind है और जो second wind है दोनों के दोनों gangetic plane में एक दूसरे को आपस में फिर से मिलती है और ultimately dry होने के कारण यह राजस्थान के एरिया में जादा rainfall नहीं कर पाती है तो meanwhile the progress of Bay of Bengal branch है वो no less spectacular और यह Bay of Bengal में जाते आते जो होता है आगे बढ़ते हैं और third week of मई तक पहुसती हैं और आकानियो मा कोश पे चितगाउंग मतलब कि बंगलादेश में जाते आते ये फिर बारिश करना शुरू कर देती है और बारिश करते करते जो में घालिया रिजियन घारोखासी जियंतिया रिजियन यहां तक आते आते ultimately near about 15 June हो जा रहा होता है फिर ये बारिश करती है और ultimately हिमालिया के संपर्ख में आने के कारण से branch जो होती है वीक आप जुलाई पहुच जा रहा होता है और इस तरीके से आगे जब मूव करती है तो था डिजर्ट में चली आ रही होती है और फिर वहाँ पर बारिज जो होती है नहीं कर पाती है तो यह थी हमारी पूरी आज की पूरी डिसक्शन के तुरू आप जो होता है आम तगरी जाओब कर सकते हैं मिलते हैं अपने नेक्स डूडियो में तब तक के लिए थैंके सो मच